वेल्कम तु दे सेशन, इस सेशन में बच्छों हम लोग बात करेंगे food habits of animals, मतलब इसमें हम देखेंगे कि animals जो हैं किस तरीके के food को consume करते हैं और उनके food को consume करने के habits को लेकर हम उन्हें किस किस category में रखते हैं अब तक हम लोगों ने variety of food के बात की कि हमारे human beings के food हैं हम लोग जो consume करते हैं उसमें different varieties हैं वो कैसे vary करते हैं उसके अलावा जो हम food consume करते हैं उसका source क्या है जब हम लोगों ने source की बात की थी बच्छों तो उसके हमने 2 source define किये थे एक source था plant और दूसरा source था animal तो अब हम लोग बात करेंगे की जो यह plant source है और animal source है इनका जो फाइदा है वो animals को कैसे मिलता है जिक है तो सबसे पहले हम यह समझते हैं कि जो plant है वो हम लोगों जैसे अगर बात करें के अर तो हम ने कहाता कि अपना food carrot मे store करता है जो की food वो synthesize करता है तो plant जो है basically खास बात green plants में यह होती है कि वो अपना food खुद प्रिद्यूस कर रहे है They produce their own food with the help of air, water, chlorophyll जो उनकी green leaves present है और sunlight तो यह जो nature के जो हमारे कहना चाहिए nature के different resources है उसका इस्तमाल करके plant जो है अपना food खुद प्रिपेर करता है और इसी वजए से plant को क्या बोला जाता है producer? मतलब क्योंकि वो अपना food खुद प्रिद्यूस करते हैं इस वजए से उसफ़वाण क्या बोलते है producer. On the other hand अगर हम animals की बात कर लें, तो animals अपना food खुद प्रिद्यूस लही करते हैं वो तो या directly, या फिर indirectly plants पर depend करते हैं, तो plant animals जो है they directly or indirectly depend on plants for their food, hence are known as consumers क्योंकि वो plant पर depend करते हैं, इस वज़य से हम उनको क्या बोलते हैं, इस वज़य से हम उनको consumer बोलते हैं, ठोकि वो animal or plant को consume करते हैं Directly का मतलब हुआ कि कुछ animals direct plant को खाते हैं तो वो directly उसके पर dependent है Indirectly इस वजे से हम होते हैं क्योंकि animals जो है कुछ दूसरे animals को जब बंजून करते हैं तो वो indirectly plant पर dependent है इस basis पे मतलब कि जो plant जो food habit है animals की उस basis पे हम लोग animals को different categories में रखते हैं इस पूरी बात को और अच्छी तरीके से समयजने के लिए सबसे पहले हम एक activity करेंगे उस activity में हम क्या करेंगे जैसे हमने यह table बनाई इन animals का हमने इसमें नाम लिखा और साथ में लिखा कि कौन से animals का कौन से आप food वो consume करते हैं जैसे अगर हम बफलो की बात करें तो बफलो जो है grass हमें मालूम ही है वो खाती है उसके अलावा oil cake, hay, grains इन सारी चीजों का consumption बफलो करती है वहीं अगर हम बात करें cat की तो cat जो है small animals का शुकार करती है bird का शुकार करेगी उसके अलावा milk भी पीती है अगर हम बात करें rat की तो rat जो है क्या खाते है grains खाते है ठीक है cat जो rat है वो कोई भी कह सकते है की rotting अगर कोई meat है या कुछ है तो वो भी खाते है so meat का animal remains लिखते है चाहिए animal remains के उपर भी वो पीत करते है ठीक है animal remains और different other foods ठीक है यहां तक कि human being के जो food है जो हम cook करके खाते हैं कई बार ऐसा होता है कि वो खराब हो गया या extra है कई बार लोग उसको पेक देते हैं तो उसका भी consumption यह राच करते हैं अगर हम lion की बात करें तो lion exclusively क्या खाते है लाइन खाते है animals जैसे की deer जैसे की cows या फिर buffalo wild buffalo जीब्राज इस तरीके के चीजे जो है जो lions है वो consume करते हैं similarly tiger का भी consumption कुछ इसी तरीके का है जो spider है वो insects खाते हैं उसी तरीके से अगर हम देखें कि जो lizards है वो भी insects खाते हैं काव किस तरीके के food को consume करते हैं जैसा कि हमने buffalo में खाते हैं अगर हम human beings की बात करें तो human beings बहुत ज्यादा variety खाते हैं अब अगर हम देखें इस particular chart को चीख है तो अब हम इसमें पाएंगे कि कुछ animals सिर्फ और सिर्फ plant खाते हैं जैसे की buffalo जैसे की हमारी जो cow है यह अगर हम देखें तो इनका जो food है वो completely plant से derived है इनका जो source of food है it's always the plant वहीं अगर हम बात करें जैसे की lion या tiger की spider की या lizard की तो आप देखेंगे कि इनका जो food है वो directly, completely जो है दूसरे animals या insects पे dependent है तो इस तरीके से हम देखें की कुछ animals जो है directly plant पे dependent हैं मतलब जैसे की buffalo है या goat है या zebra है अगर आप उन्हें किसी मैदान में छोड़ दे या deer है अगर आप उसको किसी मैदान में छोड़ दे तो what it will do हो जाके वहां के जो plants हैं उनको consume करेगा ठीक है वही अगर उसी मैदान में अगर आप lion को छोड़ दे तो क्या होगा कि lion जो है deer cow या buffalo का शिकार करेगा तो इस तरीके से हम देखें कि कुछ animals directly plant को consume करते हैं कुछ animals जो है उन animals को consume करते हैं जो कि plant को consume ठीक है ना अब यहां पर अगर हमें एक example देखें राट का ठीक है या human beings का यह वो organisms हैं जो की grains जैसे की plant source है जिसका और animal remains जो की animal source है उनका food दोनों तरीके का food बंद दूरते हैं similarly अगर हम human beings की बात करें तो human beings जैसे चपाती, चावल, सबजियां different different plant source से food रते हैं वहीं पे वो कुछ animal products भी खाते हैं जैसे egg, meat फिके यह सारी चीज़े भी वो खाते हैं तो इसी तरीके की food habits पे based यह animals को अलग-अलग category में रखा गया कैसे वो category का division है चलिए समझते हैं सबसे पहली category है herbivores यह वो animals होते हैं जो की plant को ही खाते हैं मतलब these are the animals which eat plants only ठीक है यह सिर्फ और सिर्फ plants को या plant product वो ही खाते हैं जैसे horse है वो सिर्फ घास खाता है या पर जो भी है आप उसको दे वो अगर हम बात करें deer की तो deer भी इसी तरीके से हम देखते हैं कि वो भी घास को consume करता है जिराफ हो गया जीपरा है या काव है यह सारे जो animals हैं यह सब जो हैं हमारे क्या हैं सिर्फ और सिर्फ प्लांट को consume करते हैं इस वज़े से इन animals को हम लोग दाते हैं हर्भी वोल्स ठीक है इसञा है नेकस्ट हम बात करते हैं दूसर्रे animals की जिनको हम होते हैं कर्मिल्स ये वो ऐनिमल्स हैं विच इतततो अतरा अनिमल्स मतलब की अधो अधोर अनिमल्स औल्लिि आइसे ही depending on do smiling Espauly elephant के एरिया में से खी अगहरा है अगर भुए पूलच कोरी हग करती है तो वह भी गुवर्ट कशिकार करती है या स्नेक्स करती है फिश बहुण करती हुए तो इस तरही किसे हम देखते हैं कि करनी बोर्स को अधिम्ल्स हैं जो कि और डूसरे सों सीं 우?! यह कि बेक्ते कनदित अगए वह किसी पर डिपैंड कर रहा है ठिक है और लयूज्ड है यह पर ना हो तो क्या हूगए यह • ऑर उसकी वजह से क्या होगा ​ मुट – लेपैंड वुड – स्कार्फ लेपैंड इसी वज़े से यह जो डियर है यह डिर्क्ली और जो हमारा लेपड है वो इन डिर्क्ली जो है प्लांट पे डिपेंडेंट होता है इसी वज़े से हम कहते हैं कि कुछ अनिमल्स डिर्क्ली कुछ अनिमल्स इन डिर्क्ली प्लांट पे अपने पूप के लिए डिपेंडेंट ह तो इस तरीके के animals जो कि दूसरे animals को consume वटते हैं जो कि flesh पे रहते हैं उन animals को हमनों को पूलते हैं carnivals अब एक और category है वो है omnivores की ठीक है omnivores बच्छों वो animals हैं जो की eat जो की दोनो plant और animal products खाब देगे लिए eat both plant and animal products ठीक है न अगर आप लोगों को याद हो तो हमने इस category में इछले table जो हमने बनाई तो उसमें हमने बोला था rat एक ऐसा animal है जो की grains भी खा सकता है waste food भी खा सकता है animal remains भी खा सकता है तो जो rat है वो क्या है यह omnivores उसी तरीके से जो bear है वो berries पे डिपेंड करता है उसके अलावा flesh जो fish की flesh होती है उस पे डिपेंड करता है चोटे animals का भी शिकाता है humans की बात करें तो humans में हमने already देख लिया कि humans में variety of food होती है जिनमें की कुछ source animal का होता है कुछ source plant का होता है crow again is an animal which is a bird basically which is able to eat anything तो crow भी बहुत सारी अलग अलग चीजों को consume करते हैं इसी वज़े से crow को भी हम omnivores देते हैं तो तीन categories हो गई हर्वी बोर्स, कार्णी बोर्स और ओम्नी बोर्स यह तीनों ही category हो है जिनके basis में अलग-अलग हमने animals को divide किया है depending on their food habits ठीक है हर्वी बोर्स वो animals जो की सिर्फ और सिर्फ प्रांट खाते हैं कार्णी बोर्स वो animals जो सिर्फ और सिर्फ जो animals हैं उसको consume करते हैं ओम्नी बोर्स दोनों ही plant और animal products को consume करते हैं ठीक है बच्चो चलिए और इस बार हमने यह definition समझ गी अब एक activity करते हैं इस activity में आप अपने friends के साथ अपने parents के साथ कर सकते हैं आप उनसे कह सकते हैं कि वो कोई भी animal आपको बताएं और आप उस animal को इन categories में ब्रीएं जैसे अगर कोई आपको बोलता है cow तो आपको पता है already की cow जो है इसमें हर भी वोर्स में आपको अगर कोई आपको बोले माल लीजे कोई बोले आपको हाइना तो हाइना इस completely a carnivore चीक है वही अगर आपको कोई बोले माल लीजे rat तो rat हमें मालो में की यह only बोल तो इस तरीके से आप यह activity complete कीजे इसमें list कीजे कौन-कौन से ऐसे animals हैं जो की herbivores हैं कौन से animals हैं जो पार्णी वोर्स हैं और कौन से ऐसे animals हैं अब याद रखिए बच्चो इस पूरी जो हमारा activity है उसमें अपने आसपास महिने वाले animals को जरूर रखेगा ताकि आपको यह अंदाजा हो जाए कि आपके आसपास रहने वाले animals जैसे हो सकता आपका कोई pet rabbit हो तो उसको आप किसमें रखते होगे तो आपको मालूम है और जो rabbit है वो क्या है वो आपका एक complete herbivore है तो इस तरीके से आप अपने जो आसपास रहने वाले animals हैं उनको भी categorize कर सकते हैं इस activity से आपको खोड़ी और clarity आएगी कि किस तरीके के animals को हम herbivores की category में रखते हैं कौन से animals carnivores की category में हैं और कौन से animals को हम omnivores बोलते हैं ठीक है और बार करते हैं एक question थी जो पहली पूछना चाहते हैं और वो है where you would place human beings ठीक है so human beings को कहां place किया जाए so बच्चो human beings को जैसे हम already discuss कर चुके हैं कि human beings जो है बहुत ही variety के food बिखाते हैं और इसी वज़े से human beings को किसमें रखा जाता है Omnivores में इसलिए रखा जाता है क्योंकि human beings meat भी खाते हैं जो leafy vegetables भी खाते हैं तो plant product भी खाते हैं और animal product भी खाते हैं इसी वज़े से जो हमारे human beings हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं Omnivores कीक है तो इस तरीके से बच्चो इस chapter में हमने देखा कि जो food है उसकी कितनी सारी variety है जो हम लोग अपने पूरे दिन में हम लोग कितना different type of food भाते हैं और हम अपने एक राज्जी से एक state से दूसरे state में food की variety किस तरीके से change हो दूसरी चील्स जो इस हम लोग इस chapter से समझना चाहते थे वो यह है कि food कितना ज्यादा हमारी daily routine में important है हर दिन अगर हम जैसे food अगर हम ना का है माली जो कोई एक दिन आप food नहीं खाते तो उस दिन आप शाम को क्या फील करेंगे आप वीक फील करेंगे आपके अंदर energy क्योंकि जो food है बच्चों वो आपको हर दिन के day to day function करने के लिए energy देता है ठीक है ना तो इसी वजह से हम यह देखते हैं कि food की क्या importance है यहीं पर एक बात और में highlight करना चाहूंगी कि अब आप यह समझते हैं कि food की कितनी जादा importance है इसी वजह से हम यह भी समझना चाहिए कि food की wastage को जितना हो सके उतना avoid करें मतलब कि जितना आपको खाना हो बच्चों अपनी प्लेटी से उतना ही लेना चाहिए क्योंकि कई ऐसे लोग हैं बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पे food की scarcity है लुक्त कि हमारे अपने देश में भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पूरा three meals a अगर आप wastage करते हैं तो इससे क्या होता है कि जो ऐसे लोग हैं जिनको खाना नहीं मेता उनके लिए बहुत बड़ी problem हो तो wastage of food is a very bad thing right so wastage को avoid करने के लिए we should always eat the amount that we require we should always take it into the plate हम कभी भी जूटा आपना खाना नहीं चोड़ना चाहिए प्लेट में अगर आपने आपको तो इस पर्टिकुलर चाप्टर से हमें समझ में आता है कि food की क्या importance है और उससे हमें क्यों waste नहीं कंदे जाए ठीक है बच्चों? अछिए फॊच्स काप्तर चाप लगा क्या अजिए तूट बच्चर अच्च कर अप्लेट की कि अंपलेटर आपने समघू अपुड़ने की तूच्च व्ड़ने की तूचक से की चापखने लेश्च की अगरषन के लिए बटेश्च, भी वेर आपक व्क्तर है कि अप्ले the solutions in exam preparation previous year's question papers sample papers and model test papers are available with the solutions sign up today on bright duty and avail your courses at affordable prices